हेलो एवरीवन, जैसा कि आपने मगध साम्राज्य के दूसरे भाग में जाना शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य साम्राज्य के बारे में। अब हम जानते हैं बिन्दुसार, सम्राट अशोक, अशोक का कलिंग युद्ध और अशोक और बौद्ध धर्म के बारे में। दोस्तों, हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। बिन्दुसार दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व, यह चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र व उत्तराधिकारी था, जिसे वायु पुराण में मद्रसार और जैन साहित्य में सिंहसेन कहा गया है। यूनानी लेखक भी इन्हें अभिलोचेट्स कहे हैं। यह दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व मगध साम्राज्य के सिंहासन पर बैठा। जैन ग्रंथों के अनुसार बिन्दुसार की माता दुर्धरा थी। थेरवाद परंपरा के अनुसार वह ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था। बिन्दुसार के समय में भारत का पश्चिम एशिया से व्यापारिक संबंध बहुत ही अच्छा था। बिन्दुसार के दरबार में सीरिया के राजा एतियोकेस ने डायमाकस नामक राजदूत भेजा था। मिस्र के राजा टॉलमी के काल में डायनोसियस नामक राजदूत मौर्य दरबार में बिन्दुसार की राज्यसभा में आया था। दिव्यदान के अनुसार बिन्दुसार के शासनकाल में तक्षशिला में दो विद्रोह हुए, जिनका दमन करने के लिए पहली बार अशोक को और दूसरी बार सुसीम को भेजा। प्रशासन के क्षेत्र में बिन्दुसार ने अपने पिता का ही अनुसरण किया। प्रति में उपराजा के रूप में कुमार नियुक्त किए। दिव्यदान के अनुसार अशोक अवंती का उपराजा था। बिन्दुसार की सभा में 500 सदस्यों वाली मंत्री परिषद थी, जिसका प्रधान खल्लाटक था। बिन्दुसार ने 25 वर्षों तक राज्य किया। अंततः दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में उसकी मृत्यु हो गई। अशोक दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व से दो सौ छत्तीस ईस्वी पूर्व राजगद्दी प्राप्त करने के बाद अशोक को अपनी आंतरिक स्थिति सुदृढ़ करने में चार वर्ष लगे। इस कारण राज्यरोहण चार साल बाद दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में हुआ था। वह दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में सिंहासन पर बैठा। अभिलेखों में उसे देवाना प्रिय एवं राजा आदि उपाधियों से संबोधित किया गया है। मास्की तथा गर्जरा के लेखों में उसका नाम अशोक तथा पुराणों में उसे अशोकवर्धन कहा गया है। सिंहली अनुश्रुतियों के अनुसार अशोक ने निन्यानवे भाइयों की हत्या करके राज सिंहासन प्राप्त किया था, लेकिन इसे उत्तराधिकार के लिए कोई स्वतंत्र प्रमाण प्राप्त नहीं हुआ।
दिव्यदान में अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी है, जो चंपा के एक ब्राह्मण की पुत्री है। सिंहली अनुश्रुतियों के अनुसार उज्जैनी जाते समय अशोक विदिशा में रुका, जहां उसने सृष्टि की पुत्री देवी से विवाह किया, जिससे महेंद्र और संगमित्रा का जन्म हुआ। दिव्यदान में उसकी एक पत्नी का नाम तिष्य रक्षिता मिला है। इसके उल्लेख में केवल उसकी पत्नी का नाम करुणा की है, जो तीवर की माता थी। अब हम लोग जानते हैं अशोक का कलिंग युद्ध। जी हाँ, अशोक के कलिंग युद्ध में तो बौद्ध परंपरा एवं कथाओं के अनुसार bindusar अशोक को राजा नहीं बनाकर सुसीम को सिंहासन पर बैठाना चाहता था, लेकिन अशोक एवं बड़े भाई सुसीम के बीच युद्ध की चर्चा है। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया था। आंतरिक अशांति से निपटने के बाद दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में उसका विधिवत अभिषेक हुआ। तेरहवें शिलालेख के अनुसार कलिंग युद्ध में एक लाख पचास हजार व्यक्ति बंदी बनाकर निर्वासित कर दिए गए। एक लाख लोगों की हत्या कर दी गई। सम्राट अशोक ने भारी नरसंहार को अपनी आंखों से देखा। इससे द्रवित होकर अशोक ने शांति, सामाजिक प्रगति तथा धार्मिक प्रचार किया। कलिंग युद्ध ने अशोक के हृदय में महान परिवर्तन कर दिया। उसका हृदय मानवता के प्रति दया और करुणा से उद्वेलित हो गया। उसने युद्ध क्रियाओं को सदा के लिए बंद कर देने की प्रतिज्ञा की। यहाँ से आध्यात्मिक और धम्म विजय का युग शुरू हुआ। उसने बौद्ध धर्म को अपना धर्म स्वीकार किया। सिंहली अनुश्रुतियों के अनुसार दीपवंश एवं महावंश के अनुसार अशोक को अपने शासन के चौदहवें वर्ष में निगोथ नामक भिक्षु द्वारा बौद्ध धर्म की दीक्षा दी गई थी। इसके बाद मोगाली पुत्र निस के प्रभाव से वह पूर्णतः बौद्ध धर्म बन गया। दिव्यदान के अनुसार अशोक का बौद्ध धर्म में दीक्षित करने का श्रेय उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु को जाता है। अपने शासनकाल के दसवें वर्ष में सर्वप्रथम बौद्ध गया की उसने यात्रा की थी। तदुपरांत अपने राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष में लुम्बिनी की यात्रा की थी तथा लुम्बिनी गांव का कर मुक्त घोषित कर दिया था। जी हाँ, वहाँ बिल्कुल ही कर देने की जरूरत नहीं थी।
अशोक एवं बौद्ध धर्म, अब हम लोग जानते हैं इसके बारे में। कलिंग के युद्ध के बाद अशोक ने व्यक्तिगत रूप से बौद्ध धर्म अपना लिया। अशोक के शासनकाल में ही पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता मोगाली पुत्र त्रिष्या ने की। इसी में अभिधम्मपिटक की रचना हुई और बौद्ध भिक्षु विभिन्न देशों में भेजे गए, जिनमें अशोक के पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संगमित्रा को श्रीलंका भेजा गया। दिव्यदान में उसकी एक पत्नी का नाम तिष्य रक्षिता मिलता है। उसके लेख में केवल उसकी पत्नी कोरोनावती ही है। दिव्यदान में अशोक के दो भाइयों सुसीम तथा विक्तोशोक का नाम उल्लेख है। दोस्तों, यहाँ तक देख चुके हैं तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कीजिएगा। आगे हम लोग जानते हैं, विद्वानों ने अशोक की तुलना विश्व इतिहास की विभूतियों Constantine, Antoninus, Akbar, Saint Paul, Napoleon, Caesar के साथ की है। उनके अनुसार अशोक अहिंसा, शांति तथा लोक कल्याणकारी नीतियों के विश्वविख्यात तथा अतुलनीय सम्राट हैं। एच जी वेल्स के अनुसार अशोक का चरित्र इतिहास के स्तंभों को, को भरने वाले राजाओं, सम्राटों, धर्माधिकारियों, संत महात्माओं आदि के बीच प्रकाशमान है और आकाश में प्राय एकाकी तारा की तरह चमकता है। अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया और साम्राज्य के सभी साधनों को जनता के कल्याण के हेतु लगा दिया। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए निम्नलिखित साधन अपनाए। धर्म यात्रा प्रारंभ की, राजकीय पदाधिकारी की नियुक्ति की, धर्म महापात्रों की नियुक्ति की, दिव्य रूपों का प्रदर्शन किया, धर्म श्रावण एवं धर्मोपदेश की व्यवस्था की, लोकचरिता के कार्य किए, धर्म लिपियों का खुदवाना, विदेशों में धर्म प्रचारकों के लिए प्रचारक भेजना इत्यादि। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार का प्रारंभ धर्म यात्राओं से किया। वह अभिषेक के दसवें वर्ष बोध गया की यात्रा पर गया। कलिंग युद्ध के बाद आमोद प्रमोद की यात्राओं पर पाबंदी लगा दी। अपने अभिषेक बीसवें वर्ष में लुम्बिनी ग्राम की यात्रा की। नेपाल की तराई में स्थित निगलिवा में उसने कनक मुनि के स्तूप की मरम्मत करवाई।
बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने साम्राज्य के उच्च पदाधिकारियों को नियुक्त किया। स्तंभ लेख तीन और सात के अनुसार उसके व्यष्ट, रज्जुक, प्रादेशिक तथा युक्त नामक पदाधिकारियों को जनता के बीच जाकर धर्म प्रचार करने का उपदेश देने का आदेश दिया। अभिषेक के तेरहवें वर्ष के बाद उसने बौद्ध धर्म प्रचार हेतु पदाधिकारियों का एक नया वर्ग बनाया, जिसमें धर्म महापात्र कहा गया कहा गया था। इसका कार्य विभिन्न धार्मिक संप्रदायों के बीच द्वेष भाव को मिटाकर धर्म की एकता स्थापित करना था। तो दोस्तों, हमारा वीडियो यहाँ पर ये अंत हो रहा है। हमारा अगला भाग चार भी ज़रूर आएगा। तो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.